तो गर्मी के मौसम में पुदीना खाना चाहिए, क्योंकि पुदीना आपके लिए बहुत फ़ायदेमंद, बहुत बहुत कारगर उपाय और फ़ायदेमंद की चीज़ों को आपके शरीर में देता है। पुदीना, काली मिर्च, हींग, सेंधा नमक, मुनक्का, जीरा, छुहारा सबको मिटाकर चटनी पीस लें। जो तो अगर इन चीज़ों का चटनी बनाते हैं तो आपके लिए जो है तो घरेलू उपाय बिल्कुल सस्ते रूप में मिल जाएगा और आप किसी भी बीमारी से राहत पा सकते हैं। और जो है तो पेट की कई रोगों से बचाव करता है, खाने में भी स्वादिष्ट होता है, भूख ना लगने, खाने से अरुचि होने पर भी, जैसे आप भोजन बहुत कम भूख लगे, क्योंकि गर्मियों का मौसम है, जाहिर सी बात है भोजन कम अच्छा लगेगा बट कम अच्छा लगेगा। तो आप यदि इनकी चटनी का इस्तेमाल करते हैं तो आपको भूख भी लगती है और आप इस्तेमाल इनका करने से आपको भूख बढ़ जाती है और भूख को कंट्रोल करने के लिए भी ये उपयोग में ला सकते हैं आप। इसके बात का ध्यान दीजिएगा। भूख न लगने, खाने से अरुचि होने पर भी यह चटनी भूख को खोलती है। खांसी होने पर पुदीने व अदरक का एक रस थोड़े से शहद में मिलाकर चटने से खांसी जो है चाट लीजिए उसको, खांसी ठीक हो जाती है। यदि लगातार हिचकी चल रही है तो पुदीने में दालचीनी और मिलाकर जो है तो धीरे धीरे चबाएं। कुछ ही देर में आप हिचकी से निजात पा लेंगे। यदि आपको टॉन्सिल की शिकायत रहती है, इसमें अक्सर सूजन हो जाती है, तो ऐसे में पुदीने के रस में सादा सादा पानी मिलाकर गरारा करना चाहिए। गरारा मतलब जो होता है पानी को अंदर ले जाना और फिर बाहर उसको मतलब पूरा मुंह में खगोल कर पूरा फेंक देना, ठीक ना। दिन भर बाहर रहने वाले लोगों को तलुओं में जलन की शिकायत रहती है, ऐसे में उन्हें फ्रिज में रखे हुए पिसे पुदीने को तलुओं पर जो है तो लगाना चाहिए, राहत मिलती है आपको। क्योंकि अगर तलवा गर्म होता है उसको पानी से धोएंगे तो आपको ज़्यादा फ़ायदा नहीं होगा, फ़ायदा होगा लेकिन कुछ मिनट या सेकंडों के लिए होगा। तो आप अगर इस विधि का उपयोग करते हैं तो आपके लिए बहुत फ़ायदेमंद जो है तो राहत देगा। छाछ, दही, कच्चे आम के पने में पिया जाए तो पेट में होने वाली जलन दूर हो सकती है, ठंडक भी मिलती है। और लू लपट से इस समय जो आपकी इस समय की बहुत सबसे बड़ी समस्या हो जो है लू, तो लू लपट से बचाए रखता है आपको, आपको एंटीऑक्सीडेंट है और आपको इस किसी भी समस्या से निजात पाने के लिए इस चटनी का इस्तेमाल गर्मियों के मौसम में कर सकते हैं। जहरीले कीट के काटने पर उस जगह पिसा पुदीना लगाना शीघ्र लाभ पहुंचाता है। पुदीने की पत्तियां धीरे धीरे चबाने से भी रोगी को राहत मिलती है। कोई भी रोगी हो उसमें अगर आप गर्मियों के मौसम में पुदीना देते हैं तो आपके लिए ज़ाहिर सी बात है पहला फ़ायदा जो होगा आपको राहत देगा, जो है तो ठंडक प्रदान करेगा आपके शरीर में। तो आप एक बार यूज़ करके देखिएगा, अगर फ़ायदा ना भी हो तो ये मत जान लीजिए कि ayurvedic औषधियाँ जो है तो काम कम करती हैं, क्योंकि ayurvedic औषधियाँ हैं ये सभी रोगों को जड़ से मुक्त करती हैं। तो इसको रोज़ाना आप यूज करते रहिएगा। तो अगर आपको समझ में आई हुई बात तो आप वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब करके मोटिवेशन बढ़ा सकते हैं। तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।